तो एक तरफ जहां मैदान में सैलाब का सितम है, तो वहीं पहाड़ भी भारी बारिश से जिंदगी बेदम है। हिमाचल प्रदेश में बुधवार रात को 3 जगहों पर बादल फटा था। 4 घंटों की भारी बारिश ने ऐसी तबाही मचाई कि घर, स्कूल, दुकान सब कुछ सैलाब अपने साथ बहा ले गया। सिर्फ एक गांव के ही 36 लोग लापता हो गए। लेकिन सवाल ये कि बारिश आपदा क्यों बन रही है?
आपकी स्क्रीन पर मौजूद ये कोई आम पत्थर नहीं है, ये विनाश का पत्थर है। ये वो पत्थर है जिसने कुछ सेकंड के भीतर न जाने कितने लोगों के बसे बसाए घर को उजाड़ दिया, न जाने कितने आशियाने तबाह कर दिए। आप कहेंगे कि भला एक अकेले पत्थर ने ऐसा कैसे किया, तो ये तबाही का वो चेहरा है जो हिमाचल प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में आसमान से बरसी है।
ओ भगवान, ओ भगवान, ओ भगवान। ए चलो जाओ, चलो, ए जाओ, चलो जाओ, चलो। ओ अरे खतरनाक भाई, बहुत ही भयानक, बहुत ही भयानक, बहुत ही भयानक। भागो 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 सब भाई, भागो भाई, भागो।
मौत का सैलाब जब पहाड़ की चोटियों से नीचे की तरफ बढ़ रहा था तो प्रचंड वेग के साथ वो चट्टान के ऐसे बड़े बड़े सैकड़ों टन वजन वाले पत्थरों को भी लेकर आ रहा था। और ये पत्थर जब पानी के साथ पहाड़ के रिहायशी इलाकों तक पहुंचे तो वहां मलबे के सिवाय और कुछ बाकी न रहा।
हम समेत गांव में हैं इस वक्त और समेत गांव में आपको ये मंजर दिखाते हैं कि किस तरीके की तबाही जो है बादल फटने से हुई है। ये जो सामने आप खट देख रहे हैं, ये जो रूट है इसका, दरअसल यहाँ पे कम से कम 12 घर हुआ करते थे और पहाड़ियों पे ऊपर जो बादल फटा है उसके साथ जो मलबा आया, पत्थर आए, वो सब कुछ अपने साथ समा के ले गए और गांव के लगभग 36 लोग जो हैं वो मिसिंग हैं। तो अंदाज़ा हम लगा सकते हैं, सामने ये बड़ा सा पत्थर आप देख सकते हैं, ये इस तबाही का मंजर जो है ये अपने आप में बयां करता है कि किस तरीके की तबाही इस गांव के लोगों ने झेली है।
यह हिमाचल प्रदेश में शिमला के पास रामपुर की तस्वीर है, जहां समेज नाम का पूरा गांव ही तबाह हो गया। इस गांव के रहने वाले दो चेहरे आपके सामने हैं जो पानी की भयानक आवाज सुनकर रात 12 बजे अपने घर से निकलकर पहाड़ की तरफ भागे थे। जान तो बच गई, लेकिन घर गृहस्थी सब कुछ पानी बहा ले गया।
12:10 पे मैं बाहर निकला कि भाई कहीं से आवाज़ आ रही है और स्मेल आ रही है, तो मैं 12:10 के बाद अंदर रूम पे गया तो मेरा बेड हिलने लग गया। तो बेड हिलने के बाद मैं फिर दोबारा बाहर निकल गया बरामदे पे, तो मैंने आगे को टॉर्च लगा के देखा कि भाई आदमी भाग रहे हैं वहाँ से, तो मैंने उनको बचाने की टॉर्च चलाकर भाई ये बच सके, इधर को आए हमारी तरफ से।
मेरा घर 2 मंजिला था और 6 रूम थे, एक गैस का किचन था, एक आग का किचन था, टॉयलेट बाथरूम थे और गौशाला थी, गाय थी। और जब ये हादसा हुआ तो मेरे को मेरे पति ने उठाया, बोला बाढ़ आ रही है उठ जा। मैंने चप्पल तक नहीं लगाए, सीधे ही मैं ये आगे से मैं थी, पीछे से और कंपनी वाले लड़के भी थे, हम सीधे भागे। फिर मेरे को कुछ पता नहीं है क्या घर में क्या हुआ, अंधेरा था, लाइट कुछ नहीं। फिर सुबह देखा तो खत्म है सब कुछ।
क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि आप आराम से अपने घरों में सो रहे थे, अचानक सैलाब की दस्तक होती है और फिर कुछ सेकंड के भीतर सब कुछ खत्म। सालों की जमा पूंजी पानी में बह गई और कई परिवार तो ऐसे थे जिन्हें जान तक बचाने की आहट नहीं मिली।
ये 200 फीट का एरिया है, 200 फीट एरिया है जिसको जो है ये नाला जो है पूरी तरह भर गया था। तो अंदाज़ा इस भयावहता का इसकी लगा सकते हैं हम कि ये छोटा सा नाला जो अभी आपको बिल्कुल छोटा दिख रहा है, ये रात को कैसा रहा होगा। दूर तक आप देखेंगे, जहां तक नज़र जाती है वहां तक तबाही का मंजर, तबाही के निशान जो हैं वो नज़र आते हैं। दरअसल कुल्लू और शिमला का ये बॉर्डर पड़ता है। ये सतलुज नदी के इस तरफ ये गांव है। सामने आप देख सकते हैं अभी भी घर जो हैं वो नज़र आ रहे हैं। इनके साथ भी कम से कम 12 घर थे जहां से लोग जो हैं मलबे में जो हैं वो बह गए हैं।
सुना आपने कैसे छोटी सी बहने वाली नाले की ये धारा 200 फीट तक फैलकर विकराल हो गई थी। जो लोग लापता हैं उनकी तलाश में देश के जवान सर्च ऑपरेशन चला रहे हैं। रेस्क्यू ऑपरेशन के दूसरे हिस्से की तस्वीर देखिए, जहां पहाड़ से नाले तक पहुंचने के लिए जवान रस्सी का सहारा ले रहे हैं।
जवानों द्वारा यहाँ एक पुल जो है बना दिया गया है इस खड्ड के ऊपर, नाले के ऊपर, ताकि जो बचाव कर्मी हैं वो दूसरी तरफ जो है खड्ड के आसानी से जा सकें। तो इस तरीके से इस जो सर्च ऑपरेशन है उसको तमाम ये बचाव दल जो हैं आगे बढ़ा रहे हैं। एनडीआरएफ के जवान लगे हैं, जगह जगह तलाशी अभियान चला है ताकि मिट्टी खोद के जो है सर्च की जा रही है ताकि कोई शव जो है जो गांव वाले उस जलजले में बहे थे उनका मिल सके।
पैरों के नीचे से जमीन खिसक जाने का मतलब क्या होता है, यह हिमाचल का हाहाकार बता रहा है।
गांव का संपर्क जो है अब शिमला से कट गया है, क्योंकि बीती रात जो है जो एक सड़क गांव को जाती है, मात्र एक सड़क जो कनेक्टिंग रोड है वो भी टूट गई है। सामने आप देख सकते हैं जितना ये खुला स्पेस आपको दिख रहा है इस छोटे से नाले के ऊपर, इसमें तमाम में पानी था रात को। उस रात जब ये जलजला आया यहाँ तक पानी था। ये जो सड़क है बिल्कुल जहाँ तक ये पाइप दिख रही है, लोहे की पाइप्स जो है, यहाँ तक पानी था।
आंसुओं के सैलाब में डूबे ये वो लोग हैं जो नहीं जानते कि उनके अपने जिंदा भी हैं या नहीं।
इतनी बड़ी त्रासदी इस गांव ने झेली है जिसमें जो है ये लोग जो हैं टूट के बिखर गए हैं। आपके परिवार में कौन कौन थे इसमें जो आए हैं?
अब उसके मेरी वाइफ और बेटी थी। गांव से फोन आया था मेरे को कि इसमें साइड आवाज़ बहुत आ रही है। फिर वैसे ही मैंने फ़ोन किया फिर वाइफ को, तो फ़ोन स्विच ऑफ ही आ गया। उतने में वो ले गए थे लगभग।
आपके कौन कौन थे परिवार के?
बहू और पोत्री। इनकी मम्मी है, गोपाल की मम्मी। हे भगवान, बहू और पोती, बहू और पोती थी।
सोचकर भी जहन कांप उठता है कि आंखों के सामने आपके बच्चे और घर दोनों को सैलाब बहा ले जाए तो कैसा महसूस होता होगा। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू शिमला जिले के समेज गांव में पीड़ित परिवारों से मिलने पहुंचे।
आप देखो ना, ये है, देखिए जेसीबी से इतने बड़े पहाड़ पत्थर, ये छोटा नाला था, बिल्कुल छोटा नाला था।
जी बिल्कुल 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 सही बात है।
अब ये क्यों क्लाउड बस्ट हो रहा है, हमें तो इस दिशा में सोचना है। केंद्र सरकार को भी, राज्य सरकार को भी।
बिल्कुल मिलके
ये पहाड़ी क्षेत्र में जो क्लाउड बस्ट हो रहे हैं बहुत बड़ा नुकसान कर रहे हैं। और पिछली बार मैंने आपदा देखी, इतना बड़ा क्लाउड बस्ट मैंने पहले नहीं देखा।
बिल्कुल कुल्लू मनाली हमने सारा देखा था।
हाँ, वहाँ अभी नुकसान नहीं हुआ है, वहाँ सड़कें टूटी है जो कि अक्सर बरसातों में आज से नहीं पहले से होता है। लेकिन इस क्लाउड बर्स्ट से ऐसा लगता है कि ये ऐसी क्या ऐसी आपदा थी कि इसने इतने एक छोटे से नाले को इतने बड़े पहाड़ में 40-50-50 मीटर पानी ऊपर आया, लोग दूर रहते थे वो भी बह गए।
और ऐसी भयानक त्रासदी सिर्फ हिमाचल प्रदेश के रामपुर में समेज गांव में नहीं पसरी, बल्कि मंडी से लेकर कुल्लू तक कोहराम मचा हुआ है।
मलाना डैम फट गया है, कृपया नदी नालों से दूर रहे। मलाना डैम फट गया है, अटेंशन प्लीज।
कुल्लू में मलाना डैम फटने के बाद पानी मौत बनकर गांव की तरफ बढ़ा था। वो पानी तो गुजर गया, लेकिन अपने साथ जिंदगी और उसके निशान भी बहा ले गया है।
ये वो जगह है जहां करीब एक दर्जन घर और मंदिर हुआ करते थे, लेकिन अब सिर्फ मलबा और मिट्टी का कब्जा है। बाढ़ से प्रभावित हुए परिवारों का कहना है कि मलाना डैम परियोजना इस हादसे की जिम्मेदार है।
इसकी तहकीकात और जांच, सीबीआई जांच तक की जाए कि ये किन कारणों से या क्या कारण रहे कि इनको इतना हमारा इतना नुकसान करना पड़ा और इसकी अच्छे से जांच हो और इसका हमारा जो उचित इसका मुआवजा दिया जाए।
हिमाचल प्रदेश में पार्वती नदी से लेकर ब्यास नदी तक उफान पर है। इन नदियों में जब बाढ़ आई तो कैसा हाहाकार मचा था, उसकी एक तस्वीर देखिए। एक झटके के भीतर 3 मंजिला इमारत नदी ने लील ली थी और उसके वजूद का कोई निशान तक नहीं बचा था। हिमाचल प्रदेश के मंडी, कुल्लू और शिमला के रामपुर में बादल फटा है। 65 घरों को नुकसान पहुंचा है, 23 जानवरों की जान चली गई है। रामपुर में एनडीआरएफ के 70 जवान सर्च ऑपरेशन चला रहे हैं, जबकि कुल्लू के मलाना में 20 से 25 लोगों के फंसे होने की आशंका है, जबकि 40 से ज्यादा लोग लापता हैं। हिमाचल के बाद चलिए उत्तराखंड, जहां बादल फटने के बाद टिहरी जिले के गांव में भारी तबाही हुई है। 48 घंटे पहले तक घर के भीतर जिस जमीन पर बैठकर लोग खाना खा रहे थे, बिस्तर बिछाकर सो रहे थे, बच्चे खेल रहे थे, वो जमीन बर्बादी की चादर में लिपटी हुई है। तस्वीरें टिहरी जिले के जंखियाली गांव की हैं, जहां बादल फटने के बाद हर तरफ बस तबाही का मंजर है।
तबाही की तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं ग्राउंड जीरो से। आप देखिए जहां पर आपको बड़े बड़े पत्थर मलबा दिख रहा है, यहां पर दरअसल एक भरपूर गांव हुआ करता था। 5 से 6 मकान इस जगह पर थे जो पूरी की पूरी तरह से मलबे के नीचे दब चुके हैं, नामो निशान पूरी तरह से खत्म हो चुका है। जो दूसरी तरफ की तस्वीर है वो भी आपको दिखा देते हैं। ये देखिए, जो आपको इस तरफ के जो मकान दिख रहे हैं वो भी इस मलबे के जद में आए और उसके बाद देखिए किसी की छत टूट गई है, किसी का बेस टूट गया है, किसी का पूरा का पूरा मकान बह गया है।
इस गाड़ी की स्थिति देखिए, तस्वीर खुद बता रही है कि यहाँ पर क्या बीती है।
मैं भैंस बांधने के लिए उठी हूँ यहाँ से कि मैं भैंस को अंदर बांध लेती हूँ, तब कमरे के अंदर जाती हूँ। तो सर जैसे भैंस बांध के तो मेरे बच्चे पीछे पीछे यहाँ तक मैं जब तक मैं यहाँ पे आई तब तक बच्चे वहाँ पे गए, बच्चे भी मैं भी वहाँ पे, तब तक हमारे ऊपर ये पूरा कीचड़ मलबा पड़ गया, तो हम वहीं पे गिरे। तो मतलब हमने ऐसे मेरे तो वो से हो गई थी, पर बच्चों ने मुझे उठाने की कोशिश करी, भागने की स्थिति में नीचे से गुआ नदी है, उधर से भी गधे रहे, तो वहाँ से भी हमने जंगलों के रास्ते से वहाँ बहुत भागे, हम जंगलों के रास्ते से भागे।
ऊपर जंगलों के रास्ते भागे।
अब लोग मलबे के बीच अपने घरों के भीतर से बचे कुचे सामान की तलाश कर रहे हैं। गांव में रहने वालों को एक स्कूल में शिफ्ट किया गया है।
देखिए लोग किस तरीके से अपने घरों में जा रहे हैं। वो घर जो कि अब पूरे मलबे में तब्दील हो चुका है, कभी भी गिर सकता है। मैं इसका पूरा बेस खत्म हो चुका है, लेकिन इसके बावजूद भी लोग आ रहे हैं अपना सामान देखने के लिए, अपनी चीज़ों को उठाने के लिए कि किसी तरीके से जो बचा कुचा सामान है उसको लेकर निकल सकें। ये <clears throat> घर देखिए, ये आज का नहीं सालों पुराना घर है और स्थिति आप देखिए कि घर के भीतर मलबा पसरा पड़ा है। लोग उस वक्त, रात का वक्त था, लोग अपने घरों में मौजूद थे, सो रहे थे, खा रहे थे, तभी अचानक से पानी बढ़ा और जैसे तैसे लोगों ने अपनी जान बचाई। ये आप देख रहे हैं जितनी भी इमारतें हैं सब टूटी हुई नजर आ रही हैं। ये देखिए मकानों की छतें टूट चुकी हैं, ऊपर जितनी भी मंजिलें इमारत थी सारी खाली हो चुकी हैं।
जब तक हमने सब्जी रोटी बनाई, रोटी भी आधा बनी थी, तब तक जो है 5 मिनट में।
तस्वीरें देखिए कि किस तरीके के हालात है। देखिए इस पूरे गांव में यहाँ पर लोग रहा करते थे और जब पानी एकदम से आया तो उसके बाद की स्थिति देखिए कि अपने साथ कितना ज़्यादा गाद लेके आया। बड़े बड़े पेड़ के हिस्से जो हैं वो टूट कर आए हुए हैं। यहाँ पर आप देखिए तो नीचे गाद भरी पड़ी है, नीचे घर का हिस्सा पूरा टूट चुका है और ऊपर के हिस्से भी पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो चुके हैं।
उत्तराखंड में अभी भी पहाड़ों का दरकना बंद नहीं हुआ है। उत्तराखंड के सोनप्रयाग में भूस्खलन की तस्वीर देखिए, जिसके बाद रेस्क्यू ऑपरेशन को भी रोकना पड़ा था।
मानसून इकोलॉजिकल संतुलन बनाए रखने के लिए बेहद जरूरी है। भारत में खेती का करीब 50 से 60% मानसून पर निर्भर करता है। कम बारिश का मतलब है कम पैदावार, जिसका नतीजा है महंगाई। लेकिन पिछले कुछ सालों में मानसून राहत बन रहा है या फिर आपदा, इस पर चर्चा तेज हो गई है। विश्व मौसम विज्ञान संगठन ने अनुमान लगाया कि साल 2021 में भारत में बाढ़ और तूफान से करीब 60,000 करोड़ का नुकसान हुआ, जबकि पिछले साल हिमाचल प्रदेश में 12,000 करोड़ का नुकसान हुआ। और अभी केरल के Wayanad में जो त्रासदी हुई है उसके सही आंकड़े सामने आना बाकी है।
साल 2024 में आसमानी आफत की सबसे बड़ी त्रासदी केरल के Wayanad ने सही। केरल के Wayanad में 30 जुलाई की सुबह आसमान से बारिश नहीं मौत बरसी थी। लेकिन हादसे के चौथे दिन उस वक्त चमत्कार हुआ जब मलबे के भीतर से 4 लोगों को जिंदा निकाला गया। 2 पुरुष और 2 महिलाओं को मलबे से बाहर निकाला गया है। चारों लोग एक ही परिवार के हैं। Wayanad में बादल फटने से मची तबाही में 300 से ज्यादा लोगों की जान जा चुकी है। सबसे खतरनाक बात यह है कि 195 शव ही बरामद हुए हैं, जबकि 100 से ज्यादा लोगों के शरीर का कुछ हिस्सा ही मिला है।
हाथ नहीं है, थोड़ा आदमी को रास मिलता है, हाथ मिलता है, पैर मिलता है, ऐसा ही है, पूरा बॉडी नहीं है।
सेना, नेवी और एयरफोर्स की करीब 40 टीमें बचाव अभियान में जुटी हैं। सेना की टुकड़ी ने 24 घंटे के भीतर ये पुल तैयार किया है ताकि बचाव अभियान में तेजी आ सके।
ये जो ब्रिज है जिसने वो आर्मी ने बनाया है, इस ब्रिज के दूसरी तरफ ऊपर जो रास्ता जा रहा है वहाँ पर मुंदकाई गांव है। वो पूरा गांव अब मलबे के ढेर के नीचे दबा हुआ है। वहाँ पर भारी मशीनरी ले जाकर मलबे को निकालने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि अब जो भी लोग वहाँ पर दबे हैं या दबे उनकी खोजबीन करनी है, उन मलबों के नीचे ही उनकी खोजबीन होनी है। इसलिए इस पुल का बनना बहुत ज़रूरी था।
हादसे के बाद से ABP news संवाददाता आशीष Wayanad में लगातार ग्राउंड जीरो पर मौजूद हैं और वहां त्रासदी कितनी बड़ी है इसकी हर तस्वीर देश को दिखा रहे हैं।
हमारे पीछे की पहाड़ियों से ये लैंडस्लाइड शुरू हुई। हम इस समय चूरलमला गांव में हैं। वहाँ से जो प्रवाह शुरू हुआ उसके मलबे बहकर इस गांव तक आए और भारी तबाही, चूँकि प्रवाह काफ़ी तेज़ था इसलिए भारी तबाही हुई। नदी का किनारा, ये जो नदी है इसका किनारा चौड़ा हुआ।
Wayanad Kerala का बेहद खूबसूरत पर्यटन स्थल है जहां चाय के बागान हैं और Wayanad सबसे पहले चर्चा में तब आया था जब Rahul Gandhi ने यहां से चुनाव लड़ने का फैसला किया था। Wayanad हादसे के बाद Rahul Gandhi प्रियंका के साथ घटनास्थल पर पहुंचे हैं और पिछले 2 दिनों से पीड़ित परिवारों से मिलने के साथ साथ पूरी स्थिति का जायजा ले रहे हैं।
नजूल भूमि बिल को लेकर यूपी की राजनीति गर्मा गई है। कल हमने इसी शो में बताया था कि कैसे यूपी सरकार का ये बिल विधानसभा में पास हो गया, लेकिन विधान परिषद में फंस गया। विपक्ष कह रहा है कि bjp की आपसी लड़ाई का ये पूरा नतीजा है।
याद है,
कृपया।
नजूल भूमि बिल बुधवार को विधानसभा से पास हो गया, लेकिन गुरुवार को जैसे ही बिल विधान परिषद में आया, bjp के प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी ने विरोध कर दिया और बिल प्रवर समिति को सुझाव और संशोधन के लिए भेज दिया।
सभी सदस्यों ने इसका समर्थन किया है कि ये प्रस्ताव पर और विचार विमर्श हो, व्यापक विचार विमर्श हो और समिति अपना 2 महीने में अपना रिपोर्ट इस पर दे। मेरे लिए, सभी पार्टी के कार्यकर्ताओं के लिए गर्व करने वाला विषय है कि हमारी सरकार हमारे एजेंडे पर चल रही है, हम उन्हें पूरा कर रही हैं।
bjp अध्यक्ष सफाई दे रहे हैं कि सरकार में सब ठीक चल रहा, लेकिन जिस तरह से विधानसभा में बिल पास हुआ और विधान परिषद में फंसा, उसके बाद विपक्ष कह रहा कि सरकार में पावर की लड़ाई चल रही।
जो उत्तर प्रदेश में लड़ाई चल रही है, ये यूपी के bjp की लड़ाई के तौर पे मत आप देखिए, ये मोदी वर्सेस योगी की लड़ाई है।
और यहाँ से दिल्ली से इशारा होता है कि झगड़े करो तो वहाँ झगड़े शुरू होते हैं, आपस की खींचतान है।
कहीं ना कहीं सरकार में बैठे लोग जमीनों पर, बेशकीमती जमीनों पर कब्जा करना चाहते हैं और ख़ास तौर पर हमारी पार्टी का मानना है कि गोरखपुर और इलाहाबाद, खासकर दो शहरों में बड़ी बड़ी जमीनों पर सरकार की निगाह है और बंटवारा आपस में नहीं हो पा रहा है, इसलिए प्रवर समिति में गया।
या तो आप एक कमीशन बनाएं
हाँ, ये बात सही है कि नजूल भूमि बिल को लेकर विधानसभा में भी bjp के सदस्यों ने विरोध जताया था। बावजूद इसके विधानसभा से बिल पास हुआ। बिल पर सवाल उठाने वालों में bjp के सिद्धार्थनाथ सिंह भी थे।
विपक्ष जो मांग कर रहा है वो गलत मांग कर रहा है। वो विधेयक का पार्ट ही नहीं था। जो विधेयक का पार्ट था उसमें मैंने कुछ सुझाव दिए थे लीज एक्सटेंशन के, और वो माना गया, उसी दिन मान लिया गया, खन्ना जी ने मान लिया।
अब जब विधान परिषद में बिल फंसा है तो bjp के नेता कह रहे कि सुधार और संशोधन होते रहना चाहिए।
भाजपा में कभी लड़ाई नहीं होती है, सबसे अनुशासित पार्टी है तो भारतीय जनता पार्टी है। और विधेयक का जहाँ तक सवाल है तो सिलेक्ट कमेटी को भेजा गया है, तो इसमें परीक्षण होने दीजिए। मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी का जो नेतृत्व है, जो फैसला करता है वो ठीक करता है।
बहुत से विधेयक होते हैं, पार्टी ने फिर विचार किया होगा, सरकार को लगा होगा और संगठन को भी का नाम प्रवर समिति में भी भेजना चाहिए। इस पर और विचार है और सुधार हो सकते हैं और जनता की भलाई के लिए क्या काम हो सकते हैं।
bjp के सहयोगी दल भी अब बिल को लेकर अपना विरोध जाहिर कर रहे हैं।
कोर वोट भी तो नजूल भूमि पर बैठा हुआ है, तो जब bjp का कोर ही वोट खराब हो जाएगा तो किसके सारे वोट जीतेंगे भाई? तो ये मेरे कहने का मतलब, इस पर एक बार विचार हो जाना चाहिए और इस पर फिर से ठीक से राय लेनी चाहिए। और कैसे होगा, किसी भी तरीके से किसी को न उजाड़ा जाए, बल्कि जो जमीनें बची खुची हैं उसी पर जो भी काम किया जाए।
बहुत से लोगों के मन में सवाल होगा कि नजूल की जमीन होती क्या है, तो आइए इसके बारे में आपको बताते हैं।
देश जब गुलाम था तो आजादी के आंदोलन के दौरान अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह करने वालों की जमीनों को जब्त कर लिया जाता था। अंग्रेज जब इस देश से गए तो ये जमीन सरकार के पास चली गई।
उत्तर से दक्षिण सैलाब, मुसीबत और तबाही बेहिसाब। पहाड़ से मैदान तक सैलाबी सितम की चपेट में है। झारखंड में भी मूसलाधार बारिश ने मुसीबत बढ़ा दी है। रांची में हो रही जबरदस्त बारिश की वजह से बाढ़ जैसे हालात हो गए हैं और घरों में पानी घुस गया है, सड़कें दरिया बन गई हैं। एनडीआरएफ की टीम को रेस्क्यू के लिए उतारा गया है। 100 से ज्यादा लोग बाढ़ में फंस गए हैं, जिनका रेस्क्यू ऑपरेशन लगातार जारी है। देखिए तस्वीरें किस तरीके से एनडीआरएफ की टीम मौके पर मौजूद है और पूरी टीम को रेस्क्यू के लिए उतारा गया है। साथ ही आपको बताएं 100 से ज्यादा लोग अब भी बाढ़ में फंसे हुए हैं, जिनका रेस्क्यू ऑपरेशन किया जा रहा है। देखिए तस्वीरें, भारी बारिश से ये बाढ़ जैसे हालात यहाँ पर बन गए हैं और सड़कें देखिए आप किस तरीके से दरिया बन गई हैं। आवाजाही में खासा परेशानियां, लोग घरों में कैद हैं और बारिश की वजह से ये देखिए बाढ़ जैसे हालात वहां पर पैदा हो गए। देखिए किस तरीके से एनडीआरएफ की टीम वहां पर लोगों को रेस्क्यू कर रही है, लगातार रेस्क्यू ऑपरेशन में जुटी हुई है।
4 तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर, किस तरीके से झारखंड में मूसलाधार बारिश मुसीबत बन गई है और खास तौर पर लोगों की परेशानियां बढ़ा दी हैं। लगातार जबरदस्त जो बारिश हो गई है उसकी वजह से बाढ़ जैसे हालात। 4 तस्वीरें, एनडीआरएफ की टीम वहां पर तैनात है, रेस्क्यू ऑपरेशन चला रही है और 100 लोग सैलाब में फंसे हुए हैं। सड़कें देखिए किस तरीके से दरिया बन गई है, मानो कोई वाटरफॉल हो। झारखंड के रांची की ये 4 तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। तो ये देखिए एनडीआरएफ की टीम वहां पर तैनात है, 100 से ज्यादा लोग फंसे हुए हैं जिनका रेस्क्यू ऑपरेशन वहां पर किया जा रहा है। आप देखिए किस तरीके से कंधों तक पानी वहां पर भरा हुआ है। आवाजाही में कितनी परेशानियां होंगी ये आप साफ तौर पर इस तस्वीर को देखकर अंदाजा लगा सकते हैं। अब बात पहाड़ पर कुदरत के कहर की। हिमाचल में आई आफत के बाद मेगा रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है और बताया जा रहा है कि हिमाचल में अभी 49 लोग लापता हैं जिनकी तलाश लगातार जारी है। हिमाचल के अलग अलग 3 इलाकों में बादल फटने के बाद जमकर तबाही देखने को मिली है। तबाही का मंजर है। शिमला के रामपुर के अलावा मंडी और कुल्लू में भी बादल फटने की घटनाएं हुई थी। हिमाचल में मेगा रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है और 49 से ज्यादा लोग अब भी लापता हैं जिनको तलाशा जा रहा है। हिमाचल के अलग अलग 3 इलाकों में बादल फटने के बाद जमकर तबाही का मंजर देखिए तस्वीरें। और आपको बताएं कि शिमला के रामपुर के अलावा मंडी और कुल्लू में भी बादल फटने की घटनाएं हुई थी। कुल 3 जगह जहां पर बादल फटने की घटनाएं देखने को मिली थी और अभी 49 लोग लापता हैं जिनको तलाशा जा रहा है। लगातार आपदा के बाद रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। और अब आपको शिमला के रामपुर से ग्राउंड रिपोर्ट दिखाते हैं। हमारे सहयोगी सचिन कुमार वहां के खौफनाक मंजर को दिखा रहे हैं और लोग बयां कर रहे हैं।
शिमला के रामपुर के नज़दीक समेज गांव में बुधवार रात बादल फटने से भारी तबाही हुई है। 36 लोग अब भी लापता हैं, जिनकी तलाश जो है जारी है। भारतीय सेना लगी है, एनडीआरएफ लगी है, सीआईएसएफ लगे हैं, स्टेट डिजास्टर रिस्पांस फोर्स के लोग लगे हैं। यहाँ आप देख सकते हैं ये जो खड्ड है उस पर अब सेना के जवान डटे हैं। सेना के जवानों द्वारा यहाँ एक पुल जो है बना दिया गया है इस खड्ड के ऊपर, नाले के ऊपर, ताकि जो बचाव कर्मी हैं वो दूसरी तरफ जो है खड्ड के आसानी से जा सकें। तो इस तरीके से इस जो सर्च ऑपरेशन है उसको तमाम ये बचाव दल जो हैं आगे बढ़ा रहे हैं। एनडीआरएफ के जवान लगे हैं, जगह जगह तलाशी अभियान चला है ताकि मिट्टी खोद के जो है सर्च की जा रही है, ताकि कोई शव जो है जो गांव वाले उस जलजले में बहे थे उनका मिल सके। हालांकि अभी तक इसमें कामयाबी हासिल नहीं हुई है, क्योंकि ये इतना ज़बरदस्त जलजला था, इतने बड़े बड़े पत्थर और कई फीट ऊंची जो है मिट्टी गाद जो है इसमें जो है नाले के साथ आई थी। ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं, ऊपर से एनडीआरएफ के जवान आ रहे हैं। ये पूरा जो बेसिन है इस खड्ड का, नाले का, उस पर जो है ये बचाव का काम जो है, सर्च का काम जो है ये चलाया जा रहा है। तो सेना अपने तरीके से काम कर रही है। सेना द्वारा जो है पुल बनाया गया है इस नाले के ऊपर क्रॉस करने के लिए, ताकि नाले के दूसरी तरफ जो है सर्च ऑपरेशन जो है उसको चलाया जा सके। और एनडीआरएफ के जवान भी लगे हैं, स्टेट डिजास्टर रिस्पांस फोर्स के जवान भी लगे हैं और हिमाचल पुलिस के जवान भी लगे हैं। मुख्यमंत्री सुखविंदर सुक्खू खुद अभी घटनास्थल पे दौरा करके गए हैं। बताया है कि 49 लोग पूरे हिमाचल में अब भी लापता हैं। 49 लोग, जिनमें से यहाँ शिमला में बादल फटने की वजह से लोग जो लापता हुए हैं। इसके अलावा कुल्लू जिले में जो है बागीपुल में जो है वहाँ जो लोग लापता हुए हैं वो भी उसमें शामिल हैं। इसके अलावा मंडी में जो है बादल फटने की घटना से जो लोग लापता हैं वो भी शामिल हैं। आप देख सकते हैं सामने इस पुल से जो है एनडीआरएफ के जवान अब क्रॉस कर रहे हैं। ये पुल बना दिया गया है, एक टेम्परेरी पुल जो है वो बना दिया गया है। आप देख सकते हैं कितना रिस्क इसमें इन्वॉल्व है, एनडीआरएफ के जवानों के लिए कितना रिस्क है। पर ये बचाव का काम जो है इन लोगों को करना है। नीचे बड़ी तेज़ गति से बह रहा नाला है जिसको क्रॉस करने के लिए ये पुल जो है बना दिया गया है सेना के द्वारा और जिसको इस्तेमाल किया जा रहा है इस नाले के दूसरी तरफ जाने के लिए। तो इस तरीके से ये तमाम सर्च ऑपरेशन जो है ये चलाया जा रहा है।
तो हमारे सहयोगी सचिन की रिपोर्ट आपने देखी किस तरीके से पहाड़ों पर हो रहे तबाही के मंजर को उन्होंने बयां किया, लेकिन लगातार एनडीआरएफ की टीमें लगी हुई हैं, जितने भी लोग लापता हैं उनका रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया जा रहा है। साथ ही आपको बताएं, हिमाचल के सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने ABP NEWS से खास बातचीत की है और इस दौरान उन्होंने कहा कि मैं केंद्र सरकार से इस पर बात करूंगा कि हर साल इतने बादल क्यों फट रहे हैं।
हमारे साथ मुख्यमंत्री सुखविंदर सुक्खू हैं, समेज गांव में पहुंचे हैं जायजा लेने। सर, हिमाचल में बादल फटने से अभी तक कितना नुकसान है जान और माल का?
अभी तक इस बार के जो क्लाउड बस्ट हुआ वो एक रेंज में 5 क्लाउड बस्ट हुए और ये एक छोटा सा नाला था और इस छोटे से नाले में आप ये अंदाज़ा लगाओ कि तकरीबन ये नाला नहीं है, ये नदी बन गई है।
जी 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 बिल्कुल
तो ये क्लाउड बस्ट नहीं, वाटर बम की तरह लग रहा है। मैंने पिछली बार के भी क्लाउड बस्ट देखे हैं और कभी कल्पना भी नहीं की थी कि इतना ज़्यादा यहाँ पानी वो आ जाएगा।
बिल्कुल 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 जी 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 जी
आज इसमें इतना नुकसान हुआ है तो मुझे ऐसा लगता है कि जो मिसिंग लोग हैं, इतने बड़े नुकसान को देखकर उनके मिलने की उम्मीद कम है।
बिल्कुल।
49 के करीब अभी तक मिसिंग लोगों का पता चला है। 4 डेड बॉडी को रिकवर कर लिया गया है।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
आप देखो ना, ये है, देखिए जेसीबी से इतने बड़े पहाड़ पत्थर, ये छोटा नाला था, बिल्कुल छोटा नाला था।
बिल्कुल सही बात है,
अब ये क्यों क्लाउड बस्ट हो रहा है, हमें तो इस दिशा में सोचना है। केंद्र सरकार को भी, राज्य सरकार को भी।
बिल्कुल मिलके।
ये पहाड़ी क्षेत्र में जो क्लाउड बस्ट हो रहे हैं बहुत बड़ा नुकसान कर रहे हैं। और पिछली बार मैंने आपदा देखी, इतना बड़ा क्लाउड बस्ट मैंने पहले नहीं देखा।
बिल्कुल, कुल्लू मनाली हमने सारा देखा था।
हाँ, वहाँ अभी नुकसान नहीं हुआ है, वहाँ सड़कें टूटी है जो कि अक्सर बरसातों में आज से नहीं पहले से होता है। लेकिन इस क्लाउड बर्स्ट से ऐसा लगता है कि ये ऐसी क्या ऐसी आपदा थी कि इसने इतने एक छोटे से नाले को इतने बड़े पहाड़ में 40-50-50 मीटर पानी ऊपर आया, लोग दूर रहते थे वो भी बह गए।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
नहीं, इस बारे में मैं होम मिनिस्टर साहब से भी बात करूंगा कि ये आप ये मत देखिए कि पहाड़ों में क्यों हो रहा है, ये देखिए कि इसके पीछे का कारण क्या है और क्यों इतने क्लाउड बस्ट हो रहे हैं।
रीजन क्या है?
और जब बिजली कड़कती है एकदम इतना तेज़ी से पानी आ जाता है तो आप सोच भी नहीं सकते, आप कल्पना भी नहीं कर सकते। ये सब
तो लॉस ऑफ प्रॉपर्टी का कुछ अंदाजा लगाया है सर, अभी तक कितना कर है हिमाचल में?
जो अभी तक खबरें आंकलन आया है, अभी मैं पूरा शाम को आज मीटिंग लूँगा, उसी के बाद जो प्रॉपर्टी का नुकसान है उसके बारे में पता लगेगा।
कुछ मुआवजे को लेकर केंद्र सरकार से भी कोई बात?
नहीं, अभी तो हमने जो बेघर हो गए हैं उनको गांव में 5,000 रुपया किराए का मकान का दिया है, उनका रहना खाना पीना फ्री किया है। 50,000 रुपया उनके अभी कपड़े खरीदने के लिए दिए हैं और डिप्टी कमिश्नर आज शाम तक सब कुछ बांट देंगे।
और चलिए एक और बड़ी खबर आपको बता दें, हिमाचल के लाहौल स्पीति में भी बादल फटा है। सैलाब की चपेट में एक महिला लापता हो गई है। सर्च ऑपरेशन चलाया जा रहा है। लाहौल स्पीति से खबर है, हिमाचल में पड़ता है, जहां पर बादल फटने की खबर सामने आई है। तो हमने आपको तमाम तस्वीरें दिखाई कि इस तरीके से क्लाउड बर्स्ट यानी कि बादल फटने से जो तबाही का मंजर है वो कितना ज्यादा बढ़ गया है। और इसी सैलाब की चपेट में एक महिला आई है जो कि लापता हो गई। और अब आपको हिमाचल और उत्तराखंड में हुए हादसों पर रिपोर्ट दिखाते हैं। देखिए कितना खौफनाक मंजर है।
कहीं टूटी कार, कहीं बिखरा सामान, कहीं बह गया मकान, कहीं गिर रहे हैं पत्थर, टूट रहे हैं जिंदगी के अरमान। उत्तराखंड से लेकर हिमाचल तक बर्बादी की बारिश हो रही है।
जुलाई खत्म हुआ, अब अगस्त हौसलों को पस्त कर रहा है। यह है उत्तराखंड के टिहरी जिले का जखनियाली गांव। 2 दिन पहले यहां बादल फटा था, भारी तबाही हुई थी। जान और माल दोनों का नुकसान हुआ था। ABP news संवाददाता दीपक रावत शोक में डूबे टिहरी गढ़वाल के इस गांव में पहुंचे। वहां जो दिखा वो उस भयानक मंजर की गवाही दे रहा है।
ये टिहरी जिले का जखनियाली गांव है, जहां 2 दिन पहले बादल फटने से भारी तबाही हुई। यहां पर दरअसल एक भरपूर गांव हुआ करता था। 5 से 6 मकान इस जगह पर थे जो पूरी की पूरी तरह से मलबे के नीचे दब चुके हैं। जो आपको इस तरफ के जो मकान दिख रहे हैं वो भी इस मलबे के जद में आए और उसके बाद देखिए किसी की छत टूट गई है, किसी का बेस टूट गया है, किसी का पूरा का पूरा मकान बह गया है। भारी से भारी सामान, भारी से भारी गाड़ियां सब कुछ बहकर नीचे आ गई, नदी की तरफ आ गई हैं। ये स्थिति आप देखिए कि किस तरीके से यहाँ पूरे इलाके में तबाही हुई है।
अब थोड़ा आगे सोनप्रयाग आपको लेकर चलते हैं। केदार धाम के रूट पर फिर से जबरदस्त लैंडस्लाइड हुआ है। ये वही जगह है जहां हाईवे पूरी तरह बह गया है। इस वजह से रेस्क्यू अभियान में काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। जब लैंडस्लाइड हुआ तो कुछ देर के लिए रेस्क्यू का काम रोकना भी पड़ा। हालांकि जैसे ही मौसम ठीक होता, एनडीआरएफ, एसडीआरएफ और पुलिस के जवान देवदूत बनकर लोगों को बचाने के अभियान में फिर जुट जाते। इस इलाके में लोगों को बचाने के लिए वायुसेना का चिनूक और MI-17 गोचर हवाई पट्टी पर तैनात है। हालात भरे ही मुश्किलों से भरे हैं, लेकिन भारत मां के सपूत जवान केदार धाम के रास्ते में फंसे लोगों को निकालने के काम में दिन रात एक किए हुए हैं। एनडीआरएफ, एसडीआरएफ के जवान जंगली इलाकों में ड्रोन के जरिए निगरानी कर रहे हैं और आगे की रणनीति बना रहे हैं। उत्तराखंड की लगभग सभी नदियां इस वक्त उफान पर हैं। चमोली में अलकनंदा नदी को देखिए, ड्रोन से ली गई ये तस्वीर सारी कहानी बयां कर रही है। उत्तराखंड जैसे ही हालात पहाड़ के उस पार हिमाचल प्रदेश में भी हैं। हिमाचल में भी बादल फटा था और उसके बाद तबाही के निशान बहुत दर्द दे रहे हैं। संवाददाता सचिन ने उन लोगों से बात की जिन्होंने बर्बादी में बहुत कुछ खोया है।
पूरे गांव के लोग जो हैं किस तरह से इकट्ठा बैठे हैं यहाँ पे, क्योंकि ये त्रासदी इतनी बड़ी हुई है पूरे गांव में कि एक दूसरे का दुख बंटाने की कोशिश कर रहे हैं। आपको पता लगा था कि ये बाढ़ आ रही है?
नहीं, गांव से फ़ोन आया था मेरे को कि इसमें साइड आवाज़ बहुत आ रही है। फिर वैसे ही मैंने फ़ोन किया फिर वाइफ को, तो फ़ोन स्विच ऑफ ही आ गया। उतने में वो ले गए थे लगभग।
आप कहाँ थे उस वक्त?
मैं जाखड़ी था उस टाइम, गया। जाखड़ी गया था।
पूरा गांव घेर लिया था, मतलब बचने का कोई चांस ही नहीं था। तभी बोले पेटे में आ गए ना, एक दूसरे के बचाने के चक्कर में साथ में खत्म।
लगातार बारिश और मुश्किल परिस्थितियों के बीच एनडीआरएफ ने राहत और बचाव काम तेज कर दिया है। अभी भी शिमला रामपुर इलाके में 36 लोग लापता हैं, जिन्हें ढूंढने का काम तेजी से किया जा रहा है।
भारतीय सेना, NDRF, CISF, state disaster response force, ये तमाम बल जो हैं अब बचाव कार्यों में लगे हैं ताकि जो लोग लापता हैं उन्हें जो है ढूंढा जाए, उनके शव ढूंढे जाएं। दूसरी तरफ आप देखेंगे मंजर तो घर जो हैं टूटे हुए घर नजर आएंगे आपको। घरों के अंदर गारा भरा हुआ है और ये टूटे हुए घर जो हैं अब रहने लायक नहीं बचे हैं। ये इस त्रासदी की जो भयावहता है उसको बता रहा है।
उत्तराखंड से लेकर हिमाचल तक इस वक्त पहाड़ में हर पल मुश्किलों से भरा है। ऐसे में खुद और अपने परिवार को सुरक्षित रखना बेहद जरूरी है।
बाढ़ और बारिश से बुरा हाल देश के दिल कहे जाने वाले मध्य प्रदेश का भी है। उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान के कई इलाकों में बाढ़ बारिश से हाल बेहाल है।
मुसीबत का सैलाब आया, तबाही बेहिसाब लाया। पहाड़ से लेकर मैदान तक हर जगह लगा है जल कर्फ्यू। उत्तर भारत में इस वक्त बर्बादी की बारिश हो रही है। यूपी, एमपी से लेकर राजस्थान तक हर जगह जल तांडव मचा हुआ है। सबसे पहले राजस्थान के सबसे बड़े शहर और राजधानी जयपुर आपको लेकर चलते हैं। ये वो शहर है जहां देश विदेश से सैलानी हर साल लाखों की तादाद में आते हैं। अपने किलों के लिए मशहूर जयपुर के ये ताजा नजारे हैं। गलियों में नदी की रफ्तार से पानी बह रहा है। पानी की स्पीड देखिए, यहाँ रह रहे लोगों की परेशानी के बारे में सोचिए। जयपुर की गली का नजारा तो आपने देख लिया, अब आपको जयपुर के चोमू पुलिस थाने लेकर चलते हैं। तस्वीरों को देखकर आपको ऐसा लग रहा होगा कि मानो ये थाना किसी तालाब में स्थित है। बाहर की ये तस्वीर आपने देखी, अब थाने के अंदर चलिए। यहाँ तो हालात और भी ज्यादा बदतर हैं। पूरे थाने में पानी भरा है, सामान बह रहा है, कमर तक पानी भरा है। सोचिए, ये वो जगह है जहां से लोगों को मदद का सहारा रहता है। लोग अपनी फरियाद लेकर यहाँ आते हैं, लेकिन अभी तो पुलिसकर्मी खुद ही कुदरत के कहर और नकारे सिस्टम के सामने खुद को बचा रहे हैं।
अब एमपी चलते हैं। डिंडौरी की इस तस्वीर को देखिए। सावन के महीने में कतारबद्ध होकर सैकड़ों की संख्या में तेज बहाव के बीच कांवड़िए कांवड़ लेकर जा रहे हैं। मतलब जरा सी सावधानी हटी और दुर्घटना घटी। मध्य प्रदेश की पहचान कृषि प्रदेश के तौर पर की जाती है। भारी बारिश से सबसे ज्यादा नुकसान फसलों को हो रहा है। खेत तालाब में तब्दील हो चुके हैं। किसानों का जीवन इसी फसल से चलता है, लेकिन अब डर है कि पानी में डूबी फसल खराब ना हो जाए। मुश्किल यह है कि सीहोर में मौसम विभाग ने अगले 3 दिन भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है।
सीहोर जिले में बारिश का दौर जारी है और आप देख सकते हैं जिस तरह से गाँव के साथ साथ जो किसानों के खेत हैं उनकी जो फसल है वो भी नष्ट हो रही है। पानी पानी नजर आ रहा है फसलों पर। जो फसलें हैं पूरी पानी से खराब हो रही हैं।
क्या है साहब, ये रामाखेड़ी गांव कुलाश नदी भोपाल तालाब को भरती है और फसलें एक गांव की नहीं खराब हो रही, रामाखेड़ी तो डूबी रहा, खराब हो ही रही है। साथ में ढाबला, छोटी कुलास, बड़ी कुलास, ऐसे 10-12 गाँव हैं जिनकी फसलें पूरी बर्बाद हो चुकी है।
फसल पूरी डूबी हुई है, वहाँ भी खेतों में पानी, मकान में पानी भरा हुआ है, फसलें पूरी तबाह चौपट हो चुकी हैं।
सीहोर एमपी का वो जिला है जो राजधानी भोपाल से सटा हुआ है, लेकिन लगातार बारिश ने सीहोर को भोपाल से काट दिया है। बारिश की वजह से नदी तालाब उफान पर है। भोपाल और सीहोर का संपर्क कट गया है। वाहनों की लंबी लंबी लाइन लग गई है, लेकिन लोगों के पास पानी कम होने के लिए इंतजार के सिवाय कोई चारा नहीं बचा।
तमाम लोग कल से, जो ग्रामीण है वो कल से लगातार जो बारिश हो रही है उसके चलते यहाँ पर जो सड़कें अब जलमग्न होती हुई नजर आ रही है। आप देख सकते हैं घरों में सब कैद हैं और इन तमाम लोग बेहद परेशान हैं। लगातार इनको जो बारिश होती है उसी बारिश से इस तरह झेलना पड़ता है।
ये कल से भरा रहा है, कल से।
अच्छा, तो अब घर में ही कैद हो इस तरह से?
हाँ, हाँ बिल्कुल, स्कूल स्कूल सबकी छुट्टियां हो गई हैं वैसे।
पानी पानी आ गया, जब पानी आ गया बाहर दूसरा वो में दे गया सामान।
यूपी के एटा में तो दर्दनाक खबर आई। भारी बारिश से एक मकान की छत ही गिर गई, जिसके मलबे में पूरा परिवार दब गया। एक बुजुर्ग महिला और एक बच्चे ने उसी वक्त दम तोड़ दिया, बल्कि 4 गंभीर रूप से घायल हैं। देश के अलग अलग हिस्सों से लगातार खौफनाक तस्वीरें आ रही हैं। उम्मीद है सभी लोग सुरक्षित रहेंगे और बिना वजह खतरे वाली जगह जाने से बचेंगे।
Kerala के Wayanad में मरने वालों की संख्या 340 के पार पहुंच गई है और अब भी ऑपरेशन लगातार जारी है।
कुदरत के क्रोध की कहानी बता रही हैं तस्वीरें। एक एक तस्वीर बर्बादी का सबूत दे रही है। 29-30 जुलाई की रात आई तबाही के मंजर के बाद दिन बीतते जा रहे हैं, लेकिन Wayanad का दर्द खत्म नहीं हो रहा। अभी भी रेस्क्यू में टीमें जुटी हैं। 3000 से ज्यादा लोगों का रेस्क्यू किया जा चुका है, कई की तलाश जारी है, जबकि 300 से ज्यादा लोग जिंदगी की जंग हार चुके हैं। प्रभावित एरिया को 6 जोन में बांटा गया है। 40 टीमें सर्च ऑपरेशन में जुटी हैं। रेस्क्यू को आसान बनाने के लिए मद्रास इंजीनियर रेजिमेंट ने ब्रिज बना दिया। 16 घंटे में ही 190 फुट लंबा और 3 मीटर चौड़े ब्रिज का निर्माण कर दिया गया है। मशीनों के जरिए सफाई अभियान चल रहा है। हर जगह मलबा भरा है। कार हो या मकान, सब खत्म हो चुके हैं। दिन बढ़ रहे हैं लेकिन Wayanad का दर्द खत्म नहीं हो रहा। ABP news संवाददाता आशीष मूपन मेडिकल कॉलेज पहुंचे। ये वो अस्पताल है जिसमें त्रासदी के बाद 132 लोगों का इलाज किया जा रहा है। वहां एक नर्स थी, नीतू जोजो। नीतू अब इस दुनिया में नहीं है, लेकिन नदी के पास रहने वाली नीतू ने अगर अपने अस्पताल में वो फोन ना किया होता तो आज मौत का आंकड़ा और भी ज्यादा बढ़ चुका होता। सुनिए नीतू की कहानी, जिसको पूरा अस्पताल सलाम कर रहा है।
आपको सबसे पहले नीतू ने कॉल किया, क्या बातचीत हुई, क्या किया आपने और अभी नीतू के बारे में क्या खबर मिल रही है?
She is Doctor Moopen's nursing college का स्टाफ है। वो उसने 1:30 AM को कॉल किया, अनयूजुअल कॉल था। वो said too much raining and पानी आ रहा है अंदर, वो somebody please send so that she can come back, come to our hospital. We send a vehicle, but वो पूरा ब्लॉक हो गया था। Even police don't know the impact of the landslide. Then later the battery is down, we could not able to connect her. But we came to know that all the neighbors were with them, and she was trying to save everyone, and she got separated with her family, and her husband was here and mother was here, and now there is no news about her. She's still missing.
खैर, Wayanad के साथ इस वक्त पूरा देश है। Wayanad के पूर्व सांसद और नेता विपक्ष Rahul Gandhi अपनी बहन प्रियंका के साथ उन इलाकों में घूम रहे हैं जहां हादसा हुआ। Wayanad को संभलने में वक्त लगेगा, बस उम्मीद कीजिए रेस्क्यू अभियान सफल हो और लापता लोग जल्द से जल्द मिल सके।